Welcome dear students, in this video we will learn about the properties of haloalkane. ठीक है, haloalkane की प्रॉपर्टीज की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया, उस वाली वीडियो को भी देख लेना, उसमें एस एन वन और एस एन टू के मैकेनिज्म को पूरा एक्सप्लेन किया गया है। सो, आज हम पढ़ेंगे इसकी haloalkanes की बाकी प्रॉपर्टीज। तो अब इसमें प्रॉपर्टीज और क्या प्रॉपर्टीज होती हैं haloalkane की? इन्वर्जन। ठीक है, इन्वर्जन क्या है? एस एन टू मैकेनिज्म के टाइम पर इन्वर्जन होता है। जब एस एन टू रिएक्शन होती है किसी भी ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड में, ठीक है, तो जो कायरल कार्बन होता है उसके अराउंड जो भी कॉन्फ़िगरेशन है वो प्रोडक्ट साइड में वन डिग्री, 180 डिग्री पर मूव कर जाता है। ठीक है, 180 डिग्री पर मूव कर जाता है और जो ये प्रोडक्ट बनता है उसे हम इन्वर्ट प्रोडक्ट बोलते हैं और इस प्रोसेस को इन्वर्जन बोलते हैं। ओके, फिर हमारा रेसमाइजेशन, सेकंड बाकी प्रॉपर्टी, हमारी दूसरी प्रॉपर्टी क्या है? रेसमाइजेशन। इसमें क्या होता है, ये एस एन वन रिएक्शन में होती है। इसमें क्या होता है, 50% इन्वर्ट प्रोडक्ट होता है और 50% रिटेंशन प्रोडक्ट होता है। इस इस मिक्सचर को हम रेसिमिक मिक्सचर कहते हैं और इस प्रोसेस को हम रेसिमाइजेशन कहते हैं। ठीक है, देन हमारी दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, हाइड्रोहेलोजिनेशन। हाइड्रोहेलोजिनेशन क्या होती है, इसे हम बीटा एलिमिनेशन भी बोलते हैं। इसमें क्या है, इसके जो रिएक्टेंट्स होते हैं वो होते हैं haloalkane. अगर हम haloalkane की प्रॉपर्टी कर रहे हैं, प्रॉपर्टी को हम पढ़ रहे हैं अभी इस टाइम, तो haloalkane ही क्या होगा, रिएक्टेंट होगा। अब इसमें क्या, हमारे प्रेजेंस किसकी होनी चाहिए, अल्कोहलिक केओएच की प्रेजेंस में ये रिएक्शन होगी जिसमें बीटा हाइड्रोजन रिमूव हो जाएगा और हेलोजन ग्रुप जो है वो भी रिमूव हो जाएगा और हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा एल्कीन। रिएक्शन के थ्रू इसे समझते हैं, जैसे ये कोई भी हमारा haloalkane है, ठीक है, अब ऐसा, अब क्या ये बीटा एलिमिनेशन है, तो इसमें क्या होगा, जो बीटा हाइड्रोजन है, ठीक है, बीटा हाइड्रोजन रिमूव होगा तो अल्कोहलिक केओएच की प्रेजेंस में रिमूव होगा। तो इसमें क्या होगा, अल्कोहलिक केओएच की प्रेजेंस में बीटा हाइड्रोजन जो है वो रिमूव हो जाएंगे और जो हमारा हेलोजन ग्रुप है वो भी रिमूव हो जाएगा। तो सीएल रिमूव होगा। इसमें कितने बीटा, बीटा हाइड्रोजन है, एक तो ये और एक ये, बीटा कार्बन ये दोनों है, ठीक है, जिसके साथ हेलोजन ग्रुप जुड़ा है वो अल्फा कार्बन है, ये बीटा ये बीटा है। अगर दो है तो दो प्रोडक्ट बनेंगे। तो एक बार क्या होगा, ये ए, इसमें से एक हाइड्रोजन हम रिमूव कर देंगे और एक ये वाला सीएल मतलब एचसीएल रिमूव हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा हमारा सी एच टू, ठीक है, एंड देन डबल बॉन्ड आ जाएगा सी एच सी एच टू, ठीक है। ये जो हमने ये वाला हाइड्रोजन रिमूव करा है वो ये वाला प्रोडक्ट है, सी एच थ्री ऐसे ही है, देन सी एच। अब इसका एक हाइड्रोजन चला गया, मतलब एक बॉन्ड कम हो गया, तो ये इसके साथ दूसरा बॉन्ड बना लेगा, तो दूसरा बॉन्ड ये बन गया और यहाँ पर, ठीक है, ये वाला सी एच थ्री यहीं आ गया। इसमें क्या है, जब इसका एक जाएगा तो ये सी एच टू हो जाएगा। अब इसमें इसका एक बॉन्ड कम हो गया तो इसलिए इसके साथ बॉन्ड बना लेगा और फिर C H two C H three ये सेम रह जाएंगे। अब मेजर और माइनर का कैसे पता लगाते हैं कि जो डबल बॉन्ड वाला है, ठीक है, जो डबल बॉन्ड है जिन दो के साथ, उनके साइड में देखते हैं कि किसके साइड में ज्यादा चेन्स निकल रही है। इसकी इस साइड में कोई चेन नहीं है, इस साइड में है एक चेन।
अब इसमें क्या है, ये डबल बॉन्ड वाला है तो इसकी साइड इधर भी निकल रही है चेन, इधर भी, तो मतलब जिसकी साइड में ज्यादा चेन निकल रही है वो मेजर है और जिसकी में कम है वो माइनर है, ठीक है। देन होती है हमारी वुर्ट्ज़ रिएक्शन। इसमें क्या होता है, एल्काइल हैलाइड का मिक्सचर और एराइल हैलाइड, ठीक है, मतलब एलिफेटिक और एरोमेटिक हैलाइड जो है वो एक साथ रिएक्शन करते हैं एनए और ड्राई एथर की प्रेजेंस में और प्रोडक्ट बना देते हैं, ठीक है। तो ये हमारी property, other properties of haloalkane. I hope आपको ये समझ आई होगी। Please do like, share and subscribe. Thank you, have a nice day.